हेलो दोस्तों तो आज मैं आप लोग के साथ में शेयर करूंगी जलेबी की रेसिपी दोस्तों। तो कल दशहरा था तो दशहरे के दिन मैंने ये जलेबी घर पे बनाई थी। दोस्तों, मैं पहली बार ही बनाई थी, मैंने मेरी मम्मी को बनाई थी हुए देखा था, लेकिन मैंने घर पे खुद से तो कभी नहीं बनाई थी। लेकिन मैं आपको दिखाऊंगी कि परफेक्ट जलेबी कैसे बनाते हैं, उसकी चाशनी कैसी होती है, उसका बैटर किस तरीके से परफेक्ट हम बना सकते हैं और हमारी जो जलेबियाँ है वो एकदम परफेक्टली फूली फूली और एकदम क्रिस्पी बन करके तैयार होगी, बिल्कुल बाज़ार में मिलती है वैसी दोस्तों। तो सबसे पहले हम बैटर बनाने की परफेक्ट उसका देख लेते हैं दोस्तों कि बैटर किस तरीके से परफेक्टली हम बना सकते हैं। तो एकदम मित्रों एक कप भर के मैंने दबा के मैदा ले लिया है और मैदा ही लीजिएगा दोस्तों। तो मैंने एक बड़ा कप भर के मैदा लिया है और ये मैदे के अंदर हम यहाँ पे डाल देंगे दोस्तों देसी घी। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे घी इसलिए डाला है क्योंकि मैं फ्राई जो करने वाली हूँ मैं ऑयल में फ्राई करूँगी, इसलिए मैंने थोड़ा सा घी यूज़ किया है। अगर आप यहाँ पे घी की तेल की जगह घी का घी के अंदर आप फ्राई करना करने वाले हो दोस्तों तो इसके अंदर घी नहीं डालोगे तभी भी चल सकता है। और इसके अंदर फर्मेंट जल्दी हो जाए इसलिए मैं 10 minute में ये instant jalebi बना रहे हैं, तो इसलिए मैं यहाँ पे इनो का यूज़ कर रही हूँ दोस्तों। तो मैंने पूरा एक पैकेट इनो लिया है और उसको मैं ये बैटर के अंदर मैदे के अंदर डाल दूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इनो को यहाँ पे पूरा पैकेट यहाँ पे डाल दिया है और सबसे पहले हम हाथों से इस तरीके से मिक्स करना है और हाथों से सबसे पहले मिक्स करेंगे दोस्तों तो अच्छे से जो मैदा है घी और इनो के साथ में मिक्स हो जाता है। तो इस तरीके से आप हाथ से ही कीजिएगा सबसे पहले तो, और सबसे पहले हाथ से ही कीजिएगा, बाद में ही आप पानी डाल के इसको विस्कर की मदद से इसको विस्क कीजिएगा। अगर आपने पहले ही स्टार्टिंग में दोस्तों पानी डाल दिया तो अच्छा बैटर नहीं बनेगा हमारा। और देखिए मैं थोड़ा-थोड़ा करके पानी यहाँ पे डाल रही हूँ। ये बात का ध्यान रखना है कि हमको थोड़ा-थोड़ा करके ही पानी डालना है। एक साथ में आपने ज़्यादा पानी डाला तो लम्स बन जाएंगे मैदे के अंदर, और मैदे के अंदर लम्स बन जाएंगे तो हमारी जलेबी भी अच्छी नहीं बनेगी दोस्तों। जब आप इसको अंदर जलेबी बनाएंगे तो वो अटक अटक के निकलेगी और हमारी जलेबी एकदम जब आप फ्राई करोगे तब फैल जाएगी ऑयल तेल के अंदर। तो ये बात का भी आप ध्यान रखिए कि पानी जो है एकदम थोड़ा-थोड़ा करके ही डालिए और इसको मिक्स करते चलिए और एक ही डायरेक्शन में दोस्तों इसको मिक्स करते जाना है। और मैं देख सकते हैं गाढ़ा बैटर लगता है जब तक आपको तब तक पानी डालना है। और बैटर किस तरीके का रखना चाहिए तो मैं आपको दिखाऊंगी दोस्तों। तो स्पैचुला की मदद से सबसे पहले तो मैं इस तरीके से बैटर को अच्छे से स्मूथ कर लेती हूँ। बाकी जो थोड़े से भी जो लम्ब्स होंगे वो टूट जाएँगे और एकदम हमारा जो स्मूथ बैटर है वो बन करके तैयार हो जाएगा दोस्तों। तो मैं आपको बैटर की कंसिस्टेंसी अब दिखाऊँगी। देखिए, कुछ इस तरीके की होनी चाहिए कि हम हमारा स्पैचुला जो है उसके ऊपर पूरी कोट हो जानी चाहिए और उसके नीचे से एक तरीके से एक एक ड्रॉप गिरना चाहिए, एक साथ रिबिन टाइप नहीं बनना चाहिए। तो देखिए इस तरीके से एक दूसरे के ऊपर नहीं जा रहा है, बिल्कुल इस तरीके का हमारा बैटर होना चाहिए। या फिर आप इस तरीके से उंगली की हेल्प से भी देख सकते हैं। देखिए पूरी उंगली मेरी यहाँ पे मैदे से कोट हो जा रही है बैटर से और एक एक ड्रॉप नीचे से धीरे धीरे गिर रहा है। बिल्कुल इसी तरीके का हमारा परफेक्ट बैटर यहाँ पे जलेबी का बन करके तैयार हो चुका है। और मुझे ये पानी कम से कम यहाँ पे एक पूरा कप और एक वन फोर कप जितना पानी यूज़ किया है मैंने। अब इसको हम ढक करके करीबन दोस्तों तीन से पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। ज़्यादा देर नहीं छोड़ेंगे क्योंकि ये बैटर जो है एकदम पतला हो जाएगा। अब जिस कप से मैंने मैदा लिया था उसी कप से एक कप माप के मैंने यहाँ पे चीनी ली है और एक कप मैंने यहाँ पे पानी लिया है। ध्यान रखिएगा जितना चीनी लेंगे दोस्तों उतनी ही हम यहाँ पे पानी लेना है। और इसके अंदर मैं डाल रही हूँ केसर। और इसके अंदर दोस्तों थोड़ा सा जो जलेबी है हमारी एकदम देखने में परफेक्ट और अट्रैक्टिव लगे, इसके लिए मैं यहाँ पे फूड कलर डाला है। ऑरेंज फूड कलर का मैंने यूज़ किया है दोस्तों। और फ्रेंड्स यहाँ पे कोई एक तार या दो तार किसी का कोई हम यहाँ पे इस तरीके की चाशनी बनानी नहीं है। सिर्फ और सिर्फ हमारी जो चीनी है वो मेल्ट हो जाए, बस उतनी ही हमको चाशनी बना के इस तरीके से तैयार कर लेनी है। और देख सकते हैं फ्रेंड्स कि हमारी जो चाशनी है वो उबलने लग गई है। ज़्यादा देर नहीं उबालनी है, सिर्फ चार से पाँच हमारा बॉईल आ जाए बस, तब तक हम इसको उबाल लेंगे। मैंने बोला इस तरीके से हमको कोई चाशनी का तार वार नहीं करना है फ्रेंड्स। तो देख सकते हैं मैंने यहाँ पे चाशनी को उबाल लिया है और इसका कलर भी आप देख सकते हैं। दोस्तों फूड कलर बिल्कुल ऑप्शनल है, आपको पसंद नहीं है तो आप मत डालिएगा। और केसर के डालोगे तभी भी उसका कलर थोड़ा आप जलेबी में दिखेगा। और मैंने अब गैस के नीचे यहाँ पे चाशनी को ले लिया है दोस्तों। और चाशनी हमारी जो है परफेक्ट बन करके तैयार है, उसको मैं यहाँ पे साइड में ले रही हूँ। अब मैंने यहाँ पे जो बैटर है उसको रेस्ट के लिए रखा था तीन से चार मिनट, तो वो हो गए हैं। तो देख सकते हैं हमारा बैटर है थोड़ा एकदम फर्मेंट हो चुका है। और दोस्तों अब इस तरीके से मैंने जलेबी का जो मोल्ड है वो ले लिया है, या सॉस की आप सॉस का मोल्ड भी बोल सकते हैं। ये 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 भी आपके पास नहीं है फ्रेंड्स तो आप ये कोई भी थैली यूज़ कर सकते हैं। आप दूध की थैली आती है वो भी यूज़ कर सकते हैं, या कोई भी नॉर्मल थैली का भी यूज़ कर सकते हैं। उसके नीचे आप होल कर दीजिए और उसकी मदद से आप जलेबी अभी परफेक्ट उसी तरह मदद से भी बना सकते हैं। पर मेरे पास मोल्ड है तो मैं मोल्ड में ही बना रही हूँ। तो देखिए मैंने बैटर, आधा बैटर यहाँ पे मोल्ड में भर लिया है।
और इसका ढक्कन बंद कर लूँगी। दोस्तों, यहाँ पे एक बात ध्यान रखने जैसी है कि हमारा जो ऑयल का टेम्परेचर है, मैं आपको दिखा रही हूँ, ज़्यादा होगा या कम भी होगा तो क्या होगा कि जलेबी इस तरीके से चपटी बन करके तैयार होगी। सिर्फ वीडियो के लिए मैंने आपको ये बना के दिखाया है, चपटी बन के तैयार होगी। और ज़्यादा गर्म तेल होगा तो इस तरीके से हमारी जलेबियाँ वो जलने लगेगी। तो ध्यान रखिए कि हमारा जो ऑयल का टेम्परेचर है वो बिल्कुल नॉर्मल होना चाहिए, न ज़्यादा हाई और न ज़्यादा लो, बिल्कुल इस तरीके से मीडियम होना चाहिए। तो देखिए मैं डालती ही इसके अंदर बबल आ जाते हैं। बिल्कुल इसी तरीके का हमारा जो ऑयल है वो गर्म होना चाहिए। और जलेबियाँ बनाना बिल्कुल मित्रों एकदम मुश्किल भी काम नहीं है। गोल गोल घुमाते जाइए, उसको लॉक करते जाइए इस तरीके से बंद करके, और हमारी जलेबी जो गोल गोल है बन करके तैयार हो जाएगी। तुरंत ही हमको इसको पलटना नहीं है, दो से पाँच सेकंड बाद इसको हमको पलटना है फ्रेंड्स। थोड़ी सी जो जलेबियाँ है वो फ्राई हो जाए उसके बाद में। तो ये देख सकते हैं मैं इसको पलटा रही हूँ। और दोस्तों मैंने इसको दशहरे के दिन बनाया था, लेकिन मैं वीडियो थोड़ा लेट हो गया है तो इसलिए थोड़ा एडजस्ट करिएगा, आप फिर कभी भी बना सकते हैं, दशहरा तो चली गई है। लेकिन फिर भी देखिए हमारी दोस्तों ये जलेबियाँ हैं उसको जितना आप क्रिस्प ऑयल में फ्राई करोगे उतनी ही हमारी जलेबियाँ क्रिस्पी बन करके तैयार होगी। तो देखिए फ्रेंड्स बिल्कुल इस तरीके से आपको बनाते जाना है और साइड में हमारी जो चाशनी है गरम गरम में उसके अंदर डालते जाना है। फ्रेंड्स यहाँ पे एक बात और ध्यान देने जैसी है कि यहाँ पे हमारी जो चाशनी है वो बिल्कुल ठंडी भी नहीं होनी चाहिए, ना एकदम ज़्यादा गर्म होनी चाहिए। तो आप मानेंगे अगर ठंडी होगी तो क्या होगा कि जले के जलेबी के अंदर चाशनी नहीं जाएगी। बिल्कुल दोस्तों चाश चाशनी के अंदर हमारी जलेबियाँ है तब तक हम यहाँ पे दूसरा बैच जलेबी का भी बना के तैयार कर लेते हैं। बिल्कुल इस तरीके से गोल गोल घुमाइए, इसको लॉक करते चलिए, बस हमारी जलेबी इस तरीके से बन करके तैयार हो जाएगी। एक कप मैदे से ढेर सारी जलेबी हम घर घर पे बना के तैयार कर सकते हैं दोस्तों। एक बार आपने ट्राई किया और आपकी परफेक्ट बन गई दोस्तों तो आप बिल्कुल भी बाज़ार से खाना पसंद नहीं करेंगे। इतनी ज़बरदस्त हमारी जो जलेबियाँ है वो बाहर जैसी ही बन करके तैयार होगी, या फिर बोल सकते हैं कि बाहर से भी बेटर एकदम अच्छी जलेबियाँ हमारे घर पे शुद्ध तेल में हम बना के तैयार करेंगे, क्योंकि बाहर तो कैसा ऑयल यूज़ करते हैं वो भी हमको पता नहीं होता है। घर पे एकदम हम यहाँ पे परफेक्ट जलेबियाँ इस तरीके से बना के खा सकते हैं। और देखिए दोस्तों इस तरीके से ऑयल में जितनी देर आप रखेंगे और इसको फ्राई करेंगे उतनी ही हमारी जो जलेबियाँ है एकदम क्रिस्पी बन बन के तैयार होने वाली है। तुरंत ही हमने जो पहली वाली जलेबी जो डुबा के रखी थी चाशनी में वो हम यहाँ पे निकाल लेंगे। ज़्यादा देर जलेबियों को चाशनी में नहीं रखना है। मेरा दूसरा बैच फ्राई हुआ है तब तक मैंने इसको जलेबियाँ को चाशनी में रखा था, ज़्यादा देर नहीं रखा है।
तो देखिए दोस्तों, इस तरीके से पहला बैच मैंने यहाँ पे निकाल लिया है और दूसरा बैच हमने जो फ्राई करके रखा था वो भी ये जलेबियाँ जलेबियाँ हम यहाँ पे चाशनी में डाल देंगे। और देख सकते हैं दोस्तों, जलेबियाँ थोड़ी सी गरम गरम ही हमने डाली है तो चाशनी एकदम अच्छे से पी लेगी जलेबी। देखिए बिल्कुल इस तरीके से हमारी जो जलेबियाँ है चाशनी को पी लेगी और हमारा जलेबी का कलर दोस्तों फूड कलर भी यूज़ किया है हमने, इसलिए देखने में भी एकदम बाज़ार जैसी बाहर जैसी ही लग रही है। देख के ही खाने का मन कर रहा है ना दोस्तों, इतनी अच्छी जलेबी है। देखो एक तो जलेबी टूट भी गई, इतनी क्रिस्पी बन करके हमारी जलेबी है वो तैयार हुई है। आप उससे ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जलेबी हमारे कितनी क्रिस्पी बन करके तैयार हुई है फ्रेंड्स। तो बिल्कुल इस तरीके से आप देखेंगे कि मैंने सारी जलेबियाँ इस तरीके से बना के तैयार कर ली थी। और दोस्तों आप यकीन नहीं मानेंगे, मैंने बिल्कुल 15 से 20 मिनट में ढेर सारी जलेबियाँ बिल्कुल इसी तरीके से बना के तैयार की थी। और फ्रेंड्स हाँ, मैं एक बात बोलना भूल गई कि आपको चाशनी के अंदर आपको इलायची का फ्लेवर पसंद है तो आप वो भी इसके अंदर डाल सकते हैं। और मैंने तीसरा बैच भी इस तरीके से यहाँ पे डाल दिया है और आप देख सकते हैं कि चाशनी कितने अच्छे से जलेबी जो है वो चाशनी कितने अच्छे से पी रही है और एकदम जूसी हमारी जो जलेबी है वो बन करके तैयार होने वाली है। और फ्रेंड्स मैं बिल्कुल इस तरीके से ये देखिए, ज़्यादा देर चाशनी के अंदर हमको रखना नहीं है, ये बात का ध्यान रखिए। और इस तरीके से मैं इसको प्लेट में निकालती जा रही हूँ। और देखिए फ्रेंड्स, एकदम गोल गोल बाहर जैसी बाज़ार जैसी दिख रही है ना, एकदम जूसी सी हमारी जो जलेबियाँ है वो बन करके तैयार हो चुकी है दोस्तों। और एक बार आपने दोस्तों घर पे ट्राई करके बनाया, मैं आप यकीन मानिए बाज़ार की जलेबी भूल जाएंगे खाना, इतनी अच्छी जलेबी हमारे घर पर ही बन के तैयार होती है। तो दोस्तों मैं आपको एक तोड़ करके भी दिखा रही हूँ कितनी क्रिस्पी, देखिए एकदम क्रिस्पी सी हमारी जो जलेबियाँ हैं वो बन करके तैयार हुई है। मैं आपको दिखा रही हूँ एकदम जूसी, आप देख सकते हैं मैं दबा के दिखा रही हूँ, इतना जो चाशनी है हाथ में पूरी आ रही है। जलेबियों ने अच्छे से चाशनी को पिया है और एकदम सॉफ्ट एकदम कुरकुरी हमारी जो जलेबियाँ बोलते हैं दोस्तों वो बन करके तैयार हो चुकी है। तो दोस्तों ये जलेबी को एक बार घर पे बना के ज़रूर से ट्राई कीजिए और अपना फीडबैक मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से शेयर कीजिएगा। और वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कीजिए अपने फैमिली फ्रेंड्स में और मेरे चैनल को सब्सक्राइब तो ज़रूर से कीजिएगा दोस्तों। आप वीडियो देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो प्लीज़ वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिए। और ऐसी ही नई रेसिपी आपके लिए जल्दी मैं लाती रहूँगी रोज़ ही। तो दोस्तों मिलते हैं अगले व्लॉग में। बाय बाय, हर हर महादेव।